Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं कोशिश ही कर सकता था बस, हम उम्मीद ही कर सकते थे बस, तुम बोल ही सकते थे बस, वो प्रार्थना ही कर सकती थी बस। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम all you could do was का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब हिंदी में तुम यही कर सकते थे बस से होता है। यहाँ पर ये जो यू है ये सब्जेक्ट है जो कि सेंटेंस टू सेंटेंस चेंज होता रहता है, जैसे कि I, we, they, he, she या फिर कोई नेम। और यहाँ पर हम कुड का यूज़ इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि ये सेंटेंसेस पास्ट टेंस के हैं। इनकी एंडिंग हो रही है सकता था, सकती थी और सकते थे से। प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस के लिए हम हमेशा कैन का यूज़ करते हैं और पास्ट टेंस के सेंटेंसेस के लिए हम हमेशा कुड का यूज़ करते हैं। चलिए अब इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले ऑल आता है, ऑल के बाद सेंटेंस के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट आता है, इसके बाद could do was आता है और लास्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैं कोशिश ही कर सकता था बस। All I could do was try. All I could do was try. हम उम्मीद ही कर सकते थे बस। All we could do was hope. All we could do was hope. तुम बोल ही सकते थे बस। All you could do was speak. All you could do was speak. वो प्रार्थना ही कर सकती थी बस। All she could do was pray. All she could do was pray. वे हंस ही सकते थे बस। All they could do was laugh. All they could do was laugh. हम उसे समझा ही सकते थे बस। All we could do was make him understand. All we could do was make him understand. वो उसे सलाह ही दे सकता था बस। All he could do was advise her. All he could do was advise her. अब एक सेंटेंस आपके लिए, वो सोच ही सकता था बस। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, क्या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।